नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर अनीता चौधरी। हम कामायनी के सर्गों के विषय में जानकारी ले रहे हैं। अब ईड़ा सर्ग तक हमने जानकारी ली है। अब हम आगे देखते हैं। दसवां सर्ग, स्वप्न सर्ग। स्वप्न सर्ग के प्रारंभ में कवि ने, कवि प्रसाद ने कामायनी या श्रद्धा के विरही जीवन की उदासी का चित्रण किया है। श्रद्धा का, श्रद्धा एक ऐसा फूल बन गई थी जिसमें मकरंद ही समाप्त हो गया हो। इस समय तक उसके पुत्र मानव ने जन्म ले लिया था और वह अपनी माँ के जीवन में नवीनता लेकर आया था। इसी क्रम में श्रद्धा ने एक दिन सपना देखा कि ईड़ा उल्लास में भरी हुई मनु को अपनी ज्वाला में जला रही है तथा उसका पथ आलोकित भी कर रही है। उसने मनु के जी, मनु के जीवन में सफलता को स्थान दिया था और ईड़ा के जीवन में मनु सफलता लेकर आए थे। मनु ने सारस्वत प्रदेश में अनेक तरह के उद्योग स्थापित किए थे। उस प्रदेश में सर्वत्र समृद्धि का साम्राज्य बन गया था। इस कारण मनु बहुत महत्वपूर्ण हो गए थे। स्वप्न ने, स्वप्न में श्रद्धा ने यह भी देखा कि वह उस प्रदेश के सिंह द्वार तक पहुँच गई है। वह देखती है कि मनु मदिरा पी रहे हैं और ईड़ा उन्हें मदिरा पिला रही है। इसके बाद जब मनु ने प्रकृति पर अधिकार जमा लिया और वे ईड़ा को अपनी रानी बनाने का प्रयास करने लगे, उन्होंने ईड़ा को अपने आलिंगन में बाँध लिया। इससे भूतनाथ इससे भूतनाथ ने तांडव के लिए अपना पैर उठा लिया। वे मनु पर कुपित हो गए। सारी सृष्टि में उत्तेजना फैल गई और सारस्वत प्रदेश की जनता मनु के विरुद्ध विद्रोह करने लगी। मनु की नई व्यवस्था ने सर्वत्र वर्ग भेद की दीवारें खड़ी कर दी थीं। इससे देवताओं तक को क्रोध आ गया था। मनु ने जनता से बचने के लिए द्वार बंद करने का आदेश दे दिया और स्वयं अपने शयन कक्ष में चले गए। इस दृश्य से श्रद्धा भयभीत हो गई और उसकी आँख भी खुल गई। और अब क्या होगा जैसी आका आकांक्षा आशंकाओं से वह जूझने लगी। फिर अगला आता है संघर्ष सर्ग। श्रद्धा ने अभी अभी जो सपना देखा था वह सत्य निकला। उधर ईड़ा बहुत संकोच में पड़ गई थी। उसकी प्रजा में भी अत्यंत क्रोध था। सभी लोग दुखी थे, भौतिक क्रांति से परेशान थे। वे मुक्ति के लिए राजा की शरण में आए थे, जहाँ उनका अपमान हुआ था। उन्होंने देखा कि ईड़ा का चेहरा भी पीला पड़ा हुआ है। उधर मनु चिंताग्रस्त होकर अपने शयन कक्ष में सोच रहे थे कि मैंने साम्राज्य का विस्तार करके कितना अभिमान किया था। श्रद्धा का भी मैं शोषण करना चाहता था और ईड़ा मुझे अपने नियमों के अनुशासन में बांधना चाहती थी, किंतु मैंने तो स्वयं को नियमों से ऊपर समझा था।
जब मनु ऐसा सोच रहे थे तभी इड़ा वहाँ पहुँच जाती है। इड़ा ने मनु को समझाते हुए कहा कि हे प्रजापति, संसार में कोई मनुष्य ऐसा नहीं हुआ है जो निर्बाधित अधिकार भोग सका है। लेकिन मनु ने इड़ा की एक बात भी नहीं मानी। इससे उल्टे उसने कहा कि प्रजापति होने होने का इतना ही अधिकार है कि उसकी अभिलाषाएँ अपूर्ण ही रहें। वे अड़े, वे बोले, <clears throat> मैं अपनी इच्छित वस्तु चाहता हूँ, मैं तुम्हारे ऊपर अपना अधिकार चाहता हूँ, यदि यह नहीं तो मेरा प्रजापति होना व्यर्थ है। मनु ने इड़ा को संघर्ष के लिए उत्तरदायी बतलाया और कहा कि मैं तुम्हारे ही कारण चारों वर्ण बने हुए हैं, अतः यंत्र और अधिकार बने हैं। इड़ा ने फिर समझाया कि हे मनु, उत्तेजित होने से किसी को अपना प्राप्य नहीं मिला करता है। मैं तुम्हारा शुभ चाहने वाली हूँ, अभी समय है, तुम्हें मेरे ऊपर विश्वास करना चाहिए, अधीर मत बनो। लेकिन मनु के मन में प्रमाद बढ़ता देखकर इड़ा द्वार की ओर आगे बढ़ती है। तब मनु ने इड़ा का मार्ग रोककर कहता है, मनु, कि मैं निरंकुश शासक हूँ, इसीलिए तुम्हारे ऊपर भी मेरा अधिकार है। इसी समय बाहर खड़ी हुई जनता ने सिंह द्वार तोड़ दिया और इड़ा को मनु से बचा लिया। मनु ने प्रजा के विरुद्ध संघर्ष किया तथा प्रजा को उत्तेजित करने वाले अकुली किलात नामक असुर पुरोहितों को धराशायी कर दिया। उधर इड़ा युद्ध को रोकने का प्रयत्न कर रही थी, लेकिन दोनों ओर से कोई मानने वाला नहीं था, न प्रजा और न मनु। अंततः मनु भी घायल हुए और मूर्छित होकर वहीं गिर गए। अब अगला आता है निर्वेद सर्ग, है ना। अब सारस्वत नगर में मलिनता और मौन का वातावरण था। युद्ध के युद्ध के घायल लोग करा रहे थे, चारों ओर अवसाद का वातावरण था। मनु मूर्छित पड़े हुए थे और इड़ा उनके पास बैठी हुई अपने अतीत पर विचार कर रही थी कि घृणा और ममता के बीच उसने कितनी रातें बिताती हैं। इस प्रकार क्षमा और प्रतिशोध के द्वंद्व में इड़ा का हृदय फंसा हुआ था और वह सोचती है कि मनु का स्नेह सारी सीमाएँ तोड़ने वाला बन गया था। वह इस पहेली को नहीं सुलझा पा रही थी कि मनु की रखवाली कर रही है या उसे दंड देने के लिए बैठी हुई है। इतने में उसने आवाज़ लगाई, आवाज़ उसको आवाज़ सुनाई देती है कि मेरा प्रवासी कहाँ है, मुझे कोई बतलाओ तो सही, मैं उससे मिलना चाहती हूँ। इड़ा ने उठकर देखा कि रास्ते में स्त्री और उसके साथ एक किशोर भी है। इड़ा श्रद्धा को ढाढ़स बनाकर वहीं ले आती है जहाँ मनु बेहोश पड़ा हुआ था। वहाँ वो अपने प्रिय मनु को पहचान लेती है। मनु का उपचार करने पर मनु स्वस्थ हुआ, स्वस्थ हो जाते हैं। वह श्रद्धा और अपने पुत्र पुत्र से मिलते हैं। मनु कृतज्ञता से भरकर श्रद्धा को देखते रहे। वे श्रद्धा से कहते हैं कि मुझे कहीं दूसरी जगह ले चलो। वे श्रद्धा के उपकारों को याद करके उसकी स्मृति में खो गए।
श्रद्धा भी मनु के मौन मौन को समझ, समझती है। जब श्रद्धा सो गई तो मनु चुपचाप वहाँ से निकलकर भाग गए। प्रातःकाल होने पर श्रद्धा और कुमार दोनों मनु को खोजने लगे। इड़ा अपराधिनी की तरह वहाँ नतमस्तक बैठी थी और कामायनी भी मौन हुई अपने में ही उलझ रही थी। फिर आता है आगे दर्शन सर्ग। श्रद्धा की उदासी देखकर उसका बेटा कुमार पूछता है कि माँ, जब मैं तेरे पास हूँ तब तो उदास क्यों रहती है? तो कई दिनों से चुप रहकर क्या सोच रही है? कुछ तो बदला। तब श्रद्धा कहती है कि यह संसार परिवर्तनशील है, इसमें सभी तरह की भावनाएँ विद्यमान है। तब कुमार ने कहा, फिर हे माँ, आप में इतना वैराग्य भाव क्यों है? इतने में ही श्रद्धा ने पीछे मुड़कर देखा तो विषादग्रस्त ईड़ा उसे दिखाई पड़ी। ईड़ा ने अपना अपराध स्वीकार करते हुए कहा कि हे देवी, मुझे क्षमा कर दो। तब श्रद्धा ने कहा, तुम सिर पर चढ़ी रहती हो, तुम्हारे पास हृदय नहीं है, इसी कारण संसार में इतना दुख है। मैं अब कुमार को तुम्हें सौंपती हूँ और स्वयं मनु को खोजने के लिए जाती हूँ। जब श्रद्धा ने ऐसा किया तो कुमार अपनी माँ माँ के लिए <clears throat> रोने लगा। श्रद्धा ने समझाया कि ईड़ा का प्रेम तुम्हारे दुखों का निवास, निवारण करेगा, ऐसा कहकर वह चली जाती है। श्रद्धा ने मनु को एक गुफा में खोज लिया। मनु ने श्रद्धा के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करते हुए कहा कि जिस बालक की ईर्ष्या के कारण मैं तुम्हें छोड़कर चला आया, तुम उसे भी छोड़कर चली आई हो। तुम कितनी उदार और अमंगल और मंगलमयी हो, जो सबका दुख स्वयं स्वयं सहन करती हो, और मैं तुम्हें निहार कर सब कुछ भूल गया और अपनी सत्ता खोकर शून्य बन गया हूँ। श्रद्धा ने कहा, सदा कहती है कि हे प्रिय, आज की यह शांति रात्रि उस प्रलयकालीन शांति और कोलाहल को याद कराती है, वह जब जब सब कुछ अर्पित करके मैं तुम्हारी बन गई थी। तो अब जहाँ हमें शांति का प्रातःकाल मिल सकता है वहीं चले। देव द्वंद्व का प्रतीक मानव अपनी भूलों को ठीक कर लेगा। वे दोनों चल पड़े। वहाँ पहुँचे जहाँ नटराज स्वयं नृत्य से नृत्य में मग्न थी। समस्त प्रकृति में उल्लास का वातावरण था। तब शिव के नृत्य में एका शिव भी नृत्य में एकाकार थे। मनु ने वहाँ नृत्य करते हुए शिव के दर्शन किए तथा वे श्रद्धा से चिल्लाकर कहने लगे कि मुझे उन चरणों तक ले चलो जिसके यहाँ सब पाप जलकर पावन बन जाते हैं, जहाँ समरसता और आनंद का साम्राज्य होता है। फिर आगे आता है रहस्य सर्ग, चौदवा सर्ग है। हिमालय के ऊर्ध्व देश की ओर दोनों पथिक चले जा रहे हैं। आगे श्रद्धा है और मनु उसके पीछे है। पवन में इतना वेग होता है कि वे दोनों पथिकों को लौट जाने को जैसे कह रहा हो। उधर ऊंचाई बढ़ती चली जा रही थी। हिम का सर्वत्र साम्राज्य होता है। वहाँ से नीचे समतल की हरियाली चित्रपटी जैसी दिखलाई पड़ती है। तब मनु मनु श्रद्धा से कहते हैं कि हे श्रद्धे, तुम मुझे कहाँ ले जाना चाहती हो? मैं थक गया हूँ और मेरा साहस भी जवाब देने लगा है। अतः चलो हम दोनों लौट चलें, क्योंकि अब हम हिमालय के वातावरण से ज़्यादा संघर्ष नहीं कर सकते। तब श्रद्धा कहने लगी कि हम बहुत दूर निकल आए हैं, यह अवसर हँसी ठिठोली का नहीं है, तुम घबराओ नहीं, देखो हम कहाँ आ गए हैं। तब मनु ने आँखें खोलकर समतल स्थान को देखा और मुक्ति की सांस ली और एक नई ऊष्मा का अनुभव किया। वहाँ पहुंचकर ग्रह, तारों, नक्षत्रों का कोई काम नहीं रह गया था। ऋतुओं के स्तर भी खत्म हो गए थे। उस महादेश को देखकर मनु बोले, हे श्रद्धे, मुझे बतलाओ यह कौन सा लोक है? तब श्रद्धा ने बताया कि लाल रंग का बिंदु इच्छा लोक है, जहाँ इंद्रियों का सुख भी सभी कुछ है। श्यामल रंग का बिंदु कर्मलोक है, जहाँ सतत संघर्ष और असफलताओं का ही अस्तित्व है। तथा रजत के समान उज्जवल बिंदु वाला ज्ञान लोक है, जहाँ अस्थि नास्ति का भेद, बुद्धि व तर्कों के चक्र निरंतर चलते रहते हैं। वे तीनों जब तक अलग अलग अति रूप में हैं, तब तक जीवन सफल नहीं हो सकता। जीवन की सफलता इन तीनों के मिलन और संतुलन में है। उस त्रिलोक में ये तीनों ही मिलकर एकलई हो गए थे और मनु श्रद्धायुक्त होकर तन्मय हो गए थे। फिर आता है आनंद सर्ग। उधर धर्म के प्रतिनिधि श्वेत बैल के साथ यात्रियों का एक दल चला आ रहा था। उसकी रस्सी को हाथ में लिए मानव उसके साथ था। उस बैल के दूसरी ओर इड़ा चल रही थी। उस यात्री दल में युवक थे, शिशु थे, महिलाएँ भी थी। माताएँ अपने शिशुओं को समझाती हुई चल जा रही थी कि वे कहाँ जा रही हैं, लेकिन सब लोग उसी उस तीर्थ भूमि को देखने के लिए व्यग्र थी। इस तरह बालक मानव भी इड़ा से यह प्रश्न कर रहा था कि वह तपोवन कैसा है, विस्तार से बतलाओ। तब इड़ा ने कथा सुनाते हुए कहा था कि एक दिन एक मनस्वी उस स्थान पर आया था। उसकी अर्धांगिनी भी उसे खोजती हुई वहाँ आई और उसकी करुण दशा देखकर रोने लगी। उसके आँसू ही उसके लिए वरदान बन गए। वे युगल अभी तक वहीं है और सबका कष्ट निवारण कर रहे हैं। वहीं पर एक मान सरोवर है।
सारस्वत नगर के सभी निवासी यात्रा करने आए थे। वे जैसे ही थोड़ा सा ऊपर गए, सारी थकावट दूर हो जाती है। वहाँ सभी ने मानसरोवर के दर्शन किए, जहाँ पर मनु ध्यानमग्न बैठे हुए थे। श्रद्धा भी वहीं थी और अपनी श्रद्धा के सुमन चढ़ा रही थी। उन सभी यात्रियों ने देखा और श्रद्धा और मनु को पहचान लिया। इड़ा ने उनके चरण स्पर्श किए, मानव श्रद्धा की गोद में चला गया। मनु ने कैलाश की ओर देखा देखा, देखकर कहा कि तुम सभी मेरे ही अवयव हो और यह सारी सृष्टि समरसता से परिपूर्ण है। श्रद्धा ने ही सभी को रास्ता दिखलाया है और यह, यही समस्त संसार का मंगल करने वाली है। ऐसा यह लोक है जहाँ कोई भी पराया नहीं है और यहाँ हम सब एक हो जाते हैं। इस प्रकार यहाँ आकर सभी निर्भय हो गए हैं और एक ऐसे लोक में वे आ गए थे जहाँ जड़ या चेतन सभी समरस थे और वे सभी अखंड आनंद का अनुभव कर रहे थे। ये आपके सभी सर्गों की जानकारी हमने संक्षिप्त रूप से आपको दी है।